Hello guys, welcome back to my channel. तो आज मैं एक ऐसा वीडियो शेयर करने वाली हूँ जो कि सबका बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है इस चीज़ को लेके। ये एक यूनिवर्सल प्रॉब्लम है कि फाउन्डेशन क्यों oxidize हो जाता है, हमारा फेस क्यों काला हो जाता है फाउन्डेशन अप्लाई करने के बाद। तो ये इस टाइप का सवाल जो है बहुत लोग करते हैं, तो इसलिए आज मैंने सोचा क्यों ना मैं इस टॉपिक पे एक वीडियो बनाऊं कि आपका फाउन्डेशन को आप कैसे oxidize होने से रोकें। तो चलिए वीडियो में स्टार्ट करती हूँ। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। चैनल सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो बेल आइकन है उसको भी क्लिक करना मत भूलिएगा। और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। तो मैं बता रही थी कि फाउन्डेशन को oxidize होने से कैसे रोकें। तो सबसे पहली बात तो ये है कि फाउन्डेशन oxidize होगा ही होगा, हर फाउन्डेशन oxidize होता है, ऐसा कोई फाउन्डेशन नहीं है जो कि oxidize नहीं होता है। तो फिर भी जो है हम क्या कर सकते हैं, कुछ ऐसा स्टेप कर सकते हैं जिस वजह से हमारा फाउन्डेशन जो है काफी टाइम बाद oxidize हो, या फिर उतना जल्दी। किसी किसी का होता है कि फाउन्डेशन अप्लाई किया, बाहर गए और कुछ ही टाइम के अंदर, आधे घंटे के अंदर फेस जो है डार्क हो गया, oxidize हो गया फाउन्डेशन। तो वो ना हो, तो लॉन्ग टाइम बाद oxidize हो। तो इसलिए ऐसा क्या करना है जिस वजह से आपका फाउन्डेशन जो है काफी टाइम तक सही रहेगा एंड अगर oxidize होगा भी तो वो भी काफी टाइम बाद होगा। तो सबसे पहले बताती हूँ फाउन्डेशन oxidize क्यों होता है। जब हम फेस पे फाउन्डेशन अप्लाई करते हैं उसके बाद हमारे स्किन से जो हीट निकलता है उसके साथ मिक्स्ड होके, कनेक्ट होके फाउन्डेशन जो है oxidize हो जाता है। तो फाउन्डेशन oxidize होने का problem mostly oily and combination skin वालों को होता है। ड्राई स्किन वालों को भी होता है पर उतना ज्यादा नहीं, क्योंकि उनके स्किन से जो है ऑयल जो है ज्यादा निकल, कम निकलता है एंड उनका जो है फेस से हीट भी कम निकलता है, इस वजह से। तो मोस्टली जिनका ऑयली स्किन है, कॉम्बिनेशन स्किन है, उनके साथ ये प्रॉब्लम होता है, क्योंकि उनके फेस में बहुत जल्दी जो है फेस से ऑयल निकल जाता है, फेस बहुत ज़्यादा हीट हो जाता है, तो उसके साथ फाउन्डेशन मिक्स्ड होकर एकदम फेस ऑयली हो जाता है, डार्क हो जाता है, तो फाउन्डेशन एकदम ही oxidize हो जाता है। तो इसलिए आपको कुछ स्टेप जो है फाउन्डेशन अप्लाई करने से पहले करना है एंड फाउन्डेशन अप्लाई के बाद भी करना है, वो मैं आपको एक एक करके दिखाऊंगी। पर उसके पहले मैं बताना चाहती हूँ कि फाउन्डेशन oxidize होने के पीछे और एक रीज़न भी है। कभी कभी होता है कि हम सही फाउन्डेशन शेड जो है चूज नहीं कर पाते हैं, तो अगर ज़्यादा लाइट शेड का फाउन्डेशन हम अप्लाई करते हैं तो वो भी oxidize हो जाता है। तो इसलिए जब भी आप फाउन्डेशन परचेज करोगे तो आप कोशिश करना आप डे टाइम में आप वो शॉप पे जाओ, चाहे आप मॉल पे जा रहे हो या फिर कोई भी कॉस्मेटिक स्टोर पे जा रहे हो, तो आपको डे टाइम पे जाना चाहिए। जाके आप काउंटर में कभी भी हाथों में अप्लाई नहीं करना, वो लोग मोस्टली टाइम हाथों में आपको अप्लाई करके दिखाता है। आपको अपने फेस की जो ये एरिया है यहाँ से लेके आपको यहाँ तक अप्लाई करना है, तो वहां से आपको मैचिंग पता चल चल जाएगा अपने स्किन टोन का। उसके बाद जो सेकेंड चीज है, Foundation oxidize होगा कि नहीं, कितना oxidize होगा, कुछ फाउंडेशन है कुछ ज़्यादा ही oxidize होता है, वो आप कैसे देखोगे? आप थोड़ा सा फाउंडेशन अपने हाथों पे लगा लोगे, लगा के आप मॉल में हो या मार्केट में हो, आप आधा घंटे एक घंटे के लिए घूम लो, उसके बाद फिर से आप उसी स्टोर में या उसी काउंटर में जाओ, जाके उसके पास ही जहाँ पर आपने पहले लगाया था उसके पास ही आपने फिर से फाउंडेशन आपको लगाना है। तो उससे आपको पता चल जाएगा कि एक घंटे के अंदर पहले के जो आपने अप्लाई किया है उससे जो है फ्रेश वाला जो अप्लाई किया है उसमें क्या डिफरेंस है। तो पहले जो अप्लाई करके आप घूमे थे इतने टाइम वो कितना ज्यादा डार्क हुआ है, तो इससे आपको पता चल जाएगा कि फाउंडेशन कितना जल्दी oxidize हो रहा है। तो इस बेस पे आप फाउंडेशन जो है परचेज कर सकते हो। ये चेक करने के बाद फिर आपको makeup करते टाइम कुछ स्टेप जो है फॉलो करना है। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ ये सारे स्टेप। सो, सबसे पहले मैंने अपना फेस जो है अच्छे से क्लीन कर लेना है। तो आपको भी makeup करने से पहले आपको फेस वॉश से या फिर क्लींजर से अपना फेस जो है अच्छे से क्लीन करना है और आपको ऐसा फेस फेस वॉश या फिर ऐसा क्लींजर यूज करना है जो कि आपके स्किन के अकॉर्डिंग सही हो। तो मेरा कॉम्बिनेशन स्किन है, कभी कभी ऑयली भी हो जाता है, साथ में एक्ने प्रोन स्किन है, तो इसलिए मैंने मेरे स्किन टोन में जो सूट करता है, मेरे स्किन टाइप में जो सूट करता है, मैंने वो फेस वॉश से अपना फेस जो है क्लीन कर लिया है। आपको भी सेम वैसा करना है। तो आप देख सकते हो पहले से मैंने आईब्रो जो है फिल करके रख लिया है, क्योंकि इसमें आईब्रो जो है आईब्रो makeup दिखाने का कुछ है नहीं इसमें, इसके लिए आप कोई अलग वीडियो है मेरा वो देख सकते हो, वहां पर आपको आईब्रो makeup का जो ट्यूटोरियल है वो देखने को मिल जाएगा। तो अभी मैं बात करूंगी फेस makeup का। तो सबसे पहले जब फेस को क्लीन कर लोगे उसके बाद makeup करने से पहले आपके फेस पे मॉइस्चराइजर अप्लाई करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मॉइस्चराइजर अगर अप्लाई अप्लाई नहीं करोगे तो makeup तो oxidize होगा ही, साथ में makeup अच्छे से ब्लेंड नहीं होगा आपके स्किन में। तो मॉइस्चराइजर कौन सा यूज़ करोगे? मैं मॉइस्चराइजर पॉन्ड्स का यूज़ कर रही हूँ रिसेंटली, ये मेरा करंट फेवरेट मॉइस्चराइजर है, ये पॉन्ड्स का लाइट मॉइस्चराइजर है, तो ये मैं अभी यूज़ करूँगी। आपका स्किन टाइप जैसा है आपको वैसा ही मॉइस्चराइजर यूज़ करना है। अगर आपका ऑयली स्किन है तो आपको ऐसा मॉइस्चराइजर यूज़ करना है जो कि लाइट हो आपके लिए, या फिर जेल बेस हो, वाटर बेस हो, कम्प्लीटली मैट लुक दे। तो और अगर आपका ड्राई स्किन है तो आपको ऐसा मॉइस्चराइजर यूज़ करना है जो कि आपके स्किन को बहुत अच्छे से हाइड्रेट करे। तो अगर आप अपने स्किन के अकॉर्डिंग मॉइस्चराइजर यूज़ नहीं करोगे तब भी आपका फाउंडेशन जो है oxidize ज़्यादा होगा, क्योंकि अगर आपका ऑयली स्किन है और आप कोई भी मॉइस्चराइजर यूज कर लिया और कोई ऐसा मॉइस्चराइजर यूज कर लिया जो कि आपके स्किन को और ज्यादा ऑयली बना दिया, तो वहां पर आपका फाउंडेशन है बहुत ही जल्दी oxidize होकर एकदम फेस एकदम डार्क हो जाएगा। तो इसलिए ये भी बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है और इसको आपको सही तरीके से करना है, जैसे कि आपका स्किन का जिस टाइप का जैसा टाइप है उस हिसाब से आपको चीजें जो है अप्लाई करना है। तो यहाँ पर मैं मॉइस्चराइजर पहले अप्लाई कर लेती हूँ।
सो मॉइस्चराइजर मैं अप्लाई करना हो गया है, आप देख सकते हो मेरा स्किन बहुत ही अच्छे से हाइड्रेट हो गया है। तो इसके बाद नेक्स्ट स्टेप जो है प्राइमर। तो मॉइस्चराइजर अप्लाई करने के पाँच मिनट बाद आपको प्राइमर अप्लाई करना है, तभी के तभी नहीं करना है। मॉइस्चराइजर को अच्छे से अपने स्किन में अब्जॉर्ब होने देना है। तो प्राइमर भी हमें अपने स्किन के अकॉर्डिंग ही यूज करना है। अगर आपका ऑयली स्किन है, कॉम्बिनेशन स्किन है या फिर एक्ने प्रोन स्किन है तो आपको जेल बेस्ड प्राइमर यूज करना चाहिए। और अगर आपका कोई भी ओपन पोर्स का प्रॉब्लम है तो आपको ऐसा प्राइमर यूज करना चाहिए जो कि आपके पोर्स को मिनिमाइज कर देगा। और अगर आपका ड्राई स्किन है तो आप प्राइमर के हिसाब से एक कोई भी फेशियल ऑयल जो है वो यूज कर सकते हो, या फिर कोई ऐसा प्राइमर यूज कर सकते हो जो स्पेशली फॉर ड्राई स्किन के लिए है। तो इस टाइप से आपको प्राइमर जो है यूज करना है। प्राइमर हमारे makeup को oxidize होने से काफी हद तक कंट्रोल करता है। आपका oxidize जो है वो काफी टाइम बाद होगा फाउंडेशन, तो इसलिए प्राइमर अप्लाई करना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो यहाँ पर मैं जो प्राइमर अप्लाई कर रही हूँ ये है the body care का makeup बेस्ड प्राइमर। आप देख सकते हो एकदम ट्रांसपेरेंट है, जेल बेस्ड प्राइमर है। तो मेरा स्किन जैसा है उस हिसाब से ऐसा प्राइमर ही सही है। तो प्राइमर जो है आपको अपने जो टी जोन एरिया है वहां पर अप्लाई करना है, क्योंकि हमारा टी जोन एरिया जो है वही ज्यादा ऑयली हो जाता है। एंड पहले जो है जो पसीने आना हो, जो है ऑयलीनेस आना, वो टी जोन में स्टार्ट होता है। तो इसलिए टी जोन में आपको अच्छे से जो है प्राइमर को अप्लाई करना है ताकि यहाँ का जो ऑयल है इसको कंट्रोल कर ले एंड आपका जो फाउंडेशन है वो देर से oxidize हो। सो, ये जेल बेस्ड प्राइमर है तो इसलिए मेरे फेस को कम्प्लीटली यहाँ पर जो है एक मैट लुक दिया है। टी जोन में जो है एकदम कम्प्लीटली एक मैट लुक हुआ है, साथ में जो ये पोर्स को भी मिनिमाइज करता है। तो काफी सही लगा मुझे ये प्राइमर। ये मैंने आज फर्स्ट टाइम यूज किया है। ये the body care का प्राइमर है, काफी अफोर्डेबल है। तो अभी मैं ये प्राइमर अप्लाई करने के बाद पाँच मिनट वेट करूंगी, उसके बाद मैं फाउंडेशन अप्लाई करूंगी। प्राइमर भी आपको प्राइमर अप्लाई करने के साथ ही साथ आपको फाउंडेशन अप्लाई नहीं करना है, थोड़ा इंतजार करना है। कोई भी चीज अगर हम एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा ऐसे अप्लाई करते जाएंगे तो किसी का भी एप्लीकेशन अच्छा नहीं होगा एंड आपका makeup का जो फिनिशिंग है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। तो आपको बीच बीच में थोड़ा टाइम जो है इंतजार करना है, उसके बाद जो है अप्लाई करना है। सो, मेरे वीडियो का जो लाइट है वो थोड़ा सा अप डाउन कर रहा है क्योंकि मेरे सामने विंडो है, तो इसलिए जब ज्यादा धूप हो रहा है तो थोड़ा ज्यादा ज्यादा लाइटिंग आ रहा है एंड जब धूप जा रहा है तो थोड़ा सा डाउन लग रहा है, तो इसलिए थोड़ा लाइटिंग का प्रॉब्लम है, वो आप इग्नोर कीजिएगा। अभी मैं मेरे फेस पे फाउंडेशन अप्लाई करूंगी। यहाँ पर मैं पैक का एच डी लिक्विड फाउंडेशन है ये यूज करूंगी। ये रिसेंटली मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगने लगा है, हालांकि ये पहले से ही मेरे पास था पर मुझे रिसेंटली मुझे ज्यादा पसंद आ रहा है ये फाउंडेशन। तो अभी मैं ये फाउंडेशन अपने फेस पे अप्लाई करूंगी।
सो, यहाँ पर मैं फाउन्डेशन अप्लाई कर रही हूँ। फाउन्डेशन को पहले डॉट डॉट करके मैंने अप्लाई किया, उसके बाद ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से ब्लेंड कर रही हूँ। इसके बाद मैं कंसीलर भी ब्लेंड करूँगी सेम तरीके से। फाउन्डेशन और कंसीलर अप्लाई करना मैं डिटेल्स में नहीं दिखा रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी पहले मैं दिखा चुकी हूँ बहुत सारे वीडियो में, तो इसलिए यहाँ पर मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ।
अभी जो नेक्स्ट स्टेप है वो है पाउडर। अगर आपको आपका फाउन्डेशन oxidize होने से रोकना है या फिर आप चाहते हो कि आपका फाउन्डेशन लेट oxidize हो, तो आपको अपने फेस पे हमेशा ट्रांसलूसेंट पाउडर यूज करना चाहिए। ट्रांसलूसेंट पाउडर जो है वो हमारे स्किन का जो ऑयल है उसको कंट्रोल करता है, तो इसलिए आपको हमेशा ट्रांसलूसेंट पाउडर यूज करना चाहिए। तो यहाँ पर मैं ये आर सी एम ए का नो कलर ट्रांसलूसेंट पाउडर ये यूज कर रही हूँ। और अगर आप कोई और सेटिंग पाउडर यूज करते हो, लाइक जैसे कि मेबेलिन का सेटिंग पाउडर है, पर उसमें जो है एक शेड है तो वो भी उतना अच्छा काम नहीं करेगा। जो ऐसे व्हाइट कलर का जो ट्रांसलूसेंट पाउडर है ये बहुत ही अच्छा काम करता है। ये आपके स्किन को जो है अच्छे से मैट फिनिश देता है एंड ऑयल को बहुत अच्छे से कंट्रोल करता है, जिस वजह से क्या है आपके फाउन्डेशन उतना जल्दी oxidize नहीं होता है। सो, अभी इसको कैसे अप्लाई करना है, अगर आपका ड्राई स्किन हो तो आप इस टाइप का एक पाउडर ब्रश से लेके हल्का सा फुल फेस में अंडर आई एरिया में अप्लाई कर दोगे। और अगर आपका मेरी तरह कॉम्बिनेशन स्किन है या फिर ऑयली स्किन है तो आपको सेम ब्यूटी ब्लेंडर से ही इसको अप्लाई करना पड़ेगा। आप इस तरीके से प्रोडक्ट को ले लोगे, लेके सबसे पहले मैं अंडर आई एरिया में अप्लाई कर रही हूँ, उसके बाद मैं अपने बाकी फेस में अप्लाई करूंगी। इस तरीके से आपको इसको डैप डैप करना है, जैसे कि आप फाउन्डेशन ब्लेंड करते हो, कंसीलर ब्लेंड करते हो, सेम इसी तरीके से आपको डैप डैप करके अपने जो पाउडर जो है उसको अप्लाई करना है। आप देख सकते हो इस साइड में मैंने अप्लाई किया है, इस साइड में नहीं किया है। बेकिंग मैं करने के लिए मना कर रही हूँ क्योंकि मैं खुद उतना ज़्यादा पसंद नहीं करती हूँ बेकिंग करना, क्योंकि मुझे लगता है बेकिंग जो है स्किन को ड्राई कर देता है। एटलीस्ट मेरे लिए तो ड्राई कर ही देता है। मेरा इतना ऑयली स्किन है फिर भी मेरा स्किन जो है बेकिंग से ड्राई हो जाता है, तो इसलिए मैं बेकिंग करना पसंद नहीं करती हूँ। इस तरीके से मैं पाउडर को अप्लाई करती हूँ, ये भी बहुत अच्छा काम करता है। इसके बाद अंडर आई के बाद आपके बाकी फेस में भी आपको सेम तरीके से ऐसे पाउडर लेना है और ऐसे डैप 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 करके आपको इसको अप्लाई करना है। ये जो है आपके makeup को बहुत टाइम तक लॉन्ग लास्टिंग बनाता है। आपका फाउन्डेशन जो है बहुत ही मतलब टाइम बाद oxidize होता है, आप देख सकते हो। इस तरीके से जो है पाउडर ऐसे ऐसे पुश करने की वजह से आपके स्किन में बहुत ही अच्छे से अप्लाई हो जाता है। एंड ये तरीका मैं लॉन्ग टाइम से फॉलो करती हूँ एंड स्पेशली समर के टाइम करती हूँ, जो मेरे लिए बहुत अच्छा काम करता है। तो मेरा ट्रांसलूसेंट पाउडर अप्लाई करना हो गया है। आप देख सकते हो मेरा फेस जो है कम्प्लीटली मैट दिख रहा है। इस तरीके से अगर आप ट्रांसलूसेंट पाउडर अपने फुल फेस पे अप्लाई करोगे
तो वो आपका जो स्किन का जो ऑयल है उसको बहुत ही अच्छे से कंट्रोल करता है एंड आपके फेस में उतने जल्दी जो है ऑयलीनेस नहीं आएगा। तो इसके बाद जो स्टेप है वो भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपको एक फिक्सिंग स्प्रे यूज़ करना है। यहाँ पर मैं मेकअप रेवोल्यूशन का ऑयल कंट्रोल फिक्सिंग स्प्रे जो है ये यूज़ कर रही हूँ। आपको भी इसी टाइप का कोई भी मैट फिक्सिंग स्प्रे या फिर ऑयल कंट्रोल फिक्सिंग स्प्रे जो है वो यूज़ करना है। जब ऐसे पाउडर अप्लाई कर लोगे एंड बाकी जो भी ब्रोंजिंग, कंट्यूरिंग या फिर ब्लशर अप्लाई करना है वो करने के बाद भी आप स्प्रे कर सकते हो, या फिर पाउडर अप्लाई करने के बाद आप साथ ही साथ एक बार स्प्रे कर दो ताकि ये बेस जो है अच्छे से सेट हो जाए। तो अभी मैं इसको अपने फुल फेस पे स्प्रे करूंगी। तो अभी इसको मैं अच्छे से अब्जॉर्ब होने दूंगी, ड्राई होने दूंगी, उसके बाद मैं बाकी makeup जो है वो करके आपके पास आती हूँ। तो अभी मैं फुल फेस पे जो है कंप्लीट makeup करके आ गई हूँ एंड मैंने जो भी आपको स्टेप दिखाया है आपको वो सारे स्टेप जो है फॉलो करना है। एक भी स्टेप अगर आप स्किप करोगे तो आपको फाउन्डेशन oxidize ज्यादा होगा आपका, तो इसलिए सारी चीजें आपको करना है। एक चीज आप ज्यादा कर सकते हो, मैंने एक ही बार ये सेटिंग स्प्रे जो है अपने फेस पे स्प्रे किया है। आप makeup कंप्लीट करने के बाद फिर से एक बार स्प्रे कर सकते हो, makeup स्टार्ट करने से पहले एक बार स्प्रे कर सकते हो, या फिर आप अपने पर्स में भी रख सकते हो, आप बाद में भी स्प्रे कर सकते हो। पर मैं उतना ज्यादा स्प्रे नहीं करती हूँ, हमेशा मोस्टली टाइम एक से दो बार स्प्रे करती हूँ और पर्स में तो मैं बिल्कुल भी नहीं रखती हूँ, तो मुझे वो अच्छा नहीं लगता कि मैं बाहर जाके भी अपने फेस पे स्प्रे करूंगी, तो इसलिए नहीं करती हूँ। पर आप चाहो तो आप अपने साथ भी रख सकते हो कि बाहर जाके आप वो स्प्रे करोगे तो आपका फाउन्डेशन जो है कम oxidize होगा। तो ये चीजें करने से आप अपने फाउन्डेशन को oxidize होने से रोक सकते हो। रोक सकते हो मतलब थोड़ा कम oxidize होगा और मतलब ज्यादा टाइम बाद oxidize होगा, ऐसा नहीं कि लगाने के साथ साथ ही oxidize हो जाएगा। तो I hope कि आपके लिए वीडियो काफी ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप लाइक कमेंट जरूर करना और अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करना। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। I will see you soon in my next video. Till then take care, bye bye.